हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज एंड आप सभी लोग का welcome है आपके और हमारे यूट्यूब चैनल LUCKY RJ में। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Ayushman card के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग को पता होगा, Ayushman card की एक नई Beneficiary Portal को लॉन्च किया गया है और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप सभी लोग एक कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो या दोस्तों अगर आप सभी लोग एक इंडिविजुअल व्यक्ति हो तो New Beneficiary Portal का आप सभी लोग Operoter id सिर्फ दो मिनट के अंदर किस प्रकार से बना सकते हो और नया Ayushman card बनाना, Ayushman card में किसी भी व्यक्ति का नाम जोड़ना और Ayushman card को डाउनलोड करना, ये सारे सर्विसेज में किस प्रकार से काम कर सकते हो। आज की इस वीडियो में मैं आप लोग सिर्फ दो मिनट में Operoter id kaise banana है उसकी जानकारी दूंगा। साथ ही साथ Operoter id बन जाने के बाद आप लोग नया Ayushman card किस प्रकार से बना सकते हो इसी वीडियो में आप सभी लोग को जानकारी मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, इस कमाल के वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आप सभी लोग को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Ayushman card की 3.0 यानी कि Beneficiary Portal की ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिलेगा। डायरेक्ट आप सभी लोग इस वेबसाइट पे आ जाना। इस वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पे आप सभी लोग को दो ऑप्शंस मिलते हैं। पहला ऑप्शंस मिलता है बेनिफिशरी का और दूसरा ऑप्शंस मिलता है ऑपरेटर का। अगर आप लोग एक सामान्य व्यक्ति हो, इंडिविजुअल व्यक्ति हो, तो आप सभी लोग को किसी भी प्रकार का Operoter id लेने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग अपने मोबाइल नंबर के थ्रू और उसके ओटीपी के थ्रू Ayushman card बना सकते हो, Ayushman card लिस्ट में नाम ऐड कर सकते हो और अपना Ayushman card को डाउनलोड कर सकते हो, जिसके रिलेटेड मैंने ऑलरेडी वीडियोस बनाए हुए हैं। लेकिन अगर आप लोग एक साइबर कैफ़े चलाते हो या कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हो तो आप सभी लोग को Operoter id लेना पड़ेगा। तो Operoter id लेने के लिए सबसे पहले आप सभी लोग को एक बार इस पर टिक करना है और यहाँ पे आप सभी लोग को साइन अप का ऑप्शन मिलता है, इस पर एक बार क्लिक कर देना है। आप सभी लोग के सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जिसमें कि आप सभी लोग को अपना Operoter id लेने के लिए रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करना बहुत सिंपल है, जिसके लिए सबसे पहले आप सभी लोग को अपना आधार कार्ड का नंबर डालना है और वैलिडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप सभी लोग के सामने ई के वाई सी मोड आएगा। अब आप इस पे एक बार टिक करोगे, आप लोग चाहो तो फिंगरप्रिंट के थ्रू वैलिडेट कर सकते हो, अन्यथा आप लोग चाहो तो ओटीपी के थ्रू वैलिडेट कर सकते हो। मैं चाहता हूँ ओटीपी के थ्रू, तो मैंने ओटीपी चूज़ किया। अब यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करोगे और अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। सभी लोग के आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसमें एक ओटीपी आ जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डालोगे और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे। यहाँ पे आप सभी लोग की पर्सनल इन्फॉर्मेशन शो हो जाती है। यहाँ पे आप सभी लोग को कुछ भी फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सभी लोग का परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम ही है तो आप सभी लोग को एक बार इस पर टिक करना है, अन्यथा आप मैनुअली चाहो तो इसको एडिट कर सकते हो। यहाँ पे सबसे पहले आप सभी लोग को अपना ईमेल आईडी डालना है और वेरीफाई करना है। इसके बाद आप सभी लोग को अपना मोबाइल नंबर डालना है और वेरीफाई करना है। बाद दोस्तों आप सभी लोग के सामने ऐड रोल डिटेल्स आ जाएगा। ये दोस्तों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी के बेसिस पे आप सभी लोग का जो Operoter id है उसको अप्रूव किया जाता है। अभी काफ़ी सारे स्टेट में ऐसे हो रहे हैं कि आप लोग अप्लाई कर दे रहे हो, लेकिन आप लोगों का जो Operoter id है रिजेक्ट कर दिया जा रहा है या पेंडिंग हो जा रहा है। तो उसके लिए यहाँ पे आप सभी लोग को क्या करना होगा, यहाँ पे आना होगा।
अगर आप लोग कॉमन सर्विस सेंटर संचालक वाले भी हो तो आप लोग को सीएससी का ऑप्शन चूज़ नहीं करना है, क्योंकि दोस्तों इसमें आप सभी लोग का आईडी को एक्सेप्ट नहीं किया जा रहा है। तो आप सभी लोग को नीचे आना है और यहाँ पे आप सभी लोग को एस एच ए सर्च कर देना है। एस एच ए जैसे सर्च करोगे आप लोगों को अपने स्टेट का सिलेक्शन करना है। मान लीजिए दोस्तों कि अगर आप लोग कोई भी स्टेट से हो और आप लोग अपने स्टेट के अकॉर्डिंग ये ऐड रोल ऐड रोल को ऐड भी कर दिए हो और आप लोग का अभी तक Operoter id को अप्रूव नहीं किया जा रहा है, तो ऐसे केसेस में आप लोग को मैं दो स्टेट का नाम बता रहा हूँ। अभी बिहार स्टेट और उत्तर प्रदेश स्टेट में जो है वो बहुत ही आसानी से ये जो Operoter id है उसको अप्रूव किया जा रहा है। तो आप लोग यहाँ पे क्या करोगे, एस एच ए बिहार का ऑप्शन को चूज़ करोगे, जो कि बहुत ही जल्दी आप सभी लोग का Operoter id इंस्टेंट तरीके से अप्रूव हो जाएगा। आप लोग किसी भी स्टेट से हो तो आप लोग ये स्टेट को चूज कर सकते हो। Ayushman card आप लोग किसी भी स्टेट का बना सकते हो, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। अब एंटिटी टाइप के ऑप्शन पे आओगे तो यहाँ पे आप सभी लोग को क्या करना है, डिवीजन के ऑप्शन पे चूज करना है। लोग को एंटिटी नेम के ऑप्शन पे आओगे और यहाँ पे आप सभी लोग को एडमिनिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे टिक करना है। ऑप्शन पे आओगे तो यहाँ पे आप सभी लोग को ऑपरेटर 20 के ऑप्शन पे चूज करना है। आप लोग एप्लीकेशन के ऑप्शन पे आओगे और यहाँ पे आप सभी लोग को बी I S का ऑप्शन मिलेगा, इस पर एक बार क्लिक करोगे और ऐड के ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे। के बाद आप सभी लोग के सामने यूजर नेम और पासवर्ड मांगा जाएगा। तो आप लोग को दोस्तों यहाँ पे कोई भी एक यूज़र आईडी को सिलेक्ट कर लेना है। आप लोग जो भी चाहो पासवर्ड यहाँ पे सेट कर सकते हो और एक बार कंफर्म करने के लिए वो पासवर्ड को यहाँ पे डाल देना और सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। पे आप सब लोग देखोगे आप लोग का अकाउंट सक्सेसफुली तरीके से क्रिएट हो चुका है और यहाँ पे आप लोग का अकाउंट को वेरीफाई करने के लिए यानी कि अप्रूवल करने के लिए भेज दिया गया है। यहाँ पे दोस्तों अगर आप लोगों ने बिहार चूज़ किया हुआ है, आप लोग की जो आईडी है वो 24 घंटे के अंदर अप्रूवल हो जाता है। कई केसेस में ऐसा भी हो रहा है कि इंस्टेंट तरीके से ही अप्रूव हो जा रहा है। देख सकते हो मैंने अभी Operoter id के लिए अप्लाई किया, यहाँ पे देख सकते हो एस एच ए बिहार का ऑप्शन दिया हुआ है और अभी आप सब लोग देख सकते हो मैंने आज के डेट में ही अप्लाई किया और दो से तीन घंटे के अंदर यहाँ पे जो मेरा स्टेटस है वो अप्रूव हो चुका, यानी कि मेरा जो Operoter id है वो बन चुका है, अप्रूव भी हो चुका है। अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, बेनिफिशरी पोर्टल पे आएंगे और ऑपरेटर के ऑप्शन पे टिक करेंगे। अब यहाँ पे आप सब लोग जो भी mobile number operator ID create करते वक्त डाले थे उस Operoter id को यहाँ पे डालना है, डाला और वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक किया है। यहाँ पे आप सब लोग देख सकते हो ओटीपी आ चुका है। आप लोग चाहो तो जो भी पासवर्ड आप लोगों ने सेट किया था उसके माध्यम से लॉगिन कर सकते हो, अन्यथा आप लोग मोबाइल ओटीपी चूज करोगे। सभी लोग के मोबाइल में ओटीपी आ चुका है, वो ओटीपी को डालोगे, कैप्चा को डालोगे और लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर एक बार क्लिक कर दोगे तो हमारा यहाँ पे लॉगिन हो चुका है बिना किसी प्रॉब्लम के। बट दोस्तों अभी सर्वर प्रॉब्लम की वजह से ये जो डैशबोर्ड है वो कुछ इस तरह से शो हो रहा है, बट आप लोग का अच्छे तरीके से शो होगा। यहाँ से आप सभी लोग Ayushman card बना सकते हो। जैसे कि यहाँ से आप सभी लोग को अपनी स्टेट का सिलेक्शन करना है अगर Ayushman card बनाना है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं झारखंड का हूँ तो झारखंड का स्टेट सेलेक्ट कर दिया। यहाँ पे स्कीम के ऑप्शन पे आओगे तो हमारे यहाँ दो ऑप्शंस दिए गए हैं, पहला राशन कार्ड के थ्रू बना सकते हो और दूसरा ऑप्शन दिया गया है एसएससी डेटा के थ्रू बना सकते हो। तो मैं P M G Y S S C data के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ।
यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट के ऑप्शन पे आओगे तो आप किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो आप उस डिस्ट्रिक्ट को चूज़ कर लेना। और सर्च बाय के ऑप्शन पे आओगे तो कई सारे ऑप्शंस दिए गए हैं। अगर आपके पास कोई कस्टमर है जिसका आधार कार्ड है तो आप आधार कार्ड के थ्रू उनका ayushman card को बना सकते हो। और अगर आप लोग को अपने विलेज में सभी लोगों का ayushman card बनाना है तो आप लोग यहाँ पे लोकेशन रूरल के ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे। सब डिस्ट्रिक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आप सभी लोग कुछ भी चूज़ कर देना अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम, और यहाँ से आप सभी लोग को अपने विलेज का नाम को सिलेक्ट कर लेना है।
लोग देख सकते हो मैंने राशन कार्ड के थ्रू ayushman card बनाने का कोशिश किया है। आप चाहो तो आधार कार्ड के थ्रू भी अपना ayushman card बना सकते हो। तो राशन कार्ड में जितने भी फैमिली मेंबर का नाम है सारे फैमिली की डिटेल्स यहाँ पे ओपन हो चुकी है। और इनके फैमिली में दोस्तों किसी भी व्यक्ति का ayushman card अभी तक नहीं बना हुआ है। तो आप लोग यहाँ पे चेक करोगे not generated का ऑप्शन आ रहा है। अगर यहाँ पे अप्रूव का ऑप्शन आएगा तभी जाके आप लोग का ayushman card बना हुआ है, आप उसको डाउनलोड कर सकते हो। बट इस केस में इसका ayushman card नहीं बना हुआ है। ayushman card बनाना बहुत आसान है। यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है एक्शन का और एक्शन के साइड में ई के वाई सी का ऑप्शन दिया गया है। तो आप जिस भी व्यक्ति का ayushman card बनाना चाहते हो ई के वाई सी के ऑप्शन पे क्लिक कर दें, उनका आधार कार्ड का नंबर ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पे कुछ भी छेड़खानी नहीं करना है। अब वेरीफाई का ऑप्शन मिलेगा, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों उनके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसमें ओटीपी सेंड किया जाता है। उस ओटीपी को आप सभी लोग यहाँ पे डालोगे और ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे, आप लोग का ई के वाई सी कंप्लीट हो जाएगा। ई के वाई सी कंप्लीट होने के लगभग 224 घंटे या 2 या 3 दिनों का टाइम लगता है आप लोग का कार्ड को अप्रूवल होने में। में एक बार दोस्तों अप्रूवल हो जाता है तो बहुत ही आसानी से आप अपने कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। कार्ड को डाउनलोड करना भी बहुत आसान है। सिंपल से यहाँ पे स्टेट को चूज करना, अपना ही डिस्ट्रिक्ट को चूज करना, चूज कर सकते हो। आप अपना आधार कार्ड नंबर डाल सकते हो। चाहते हो कि आप लोग के एरिया में या आप लोग के विलेज में जितने भी व्यक्तियों का ayushman card बना हुआ है, अप्रूव हुआ है, अगर आप उसका ayushman card डाउनलोड करना चाहते हो या खुद का भी ayushman card डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पे लोकेशन दिया गया है। तो अगर आप सब लोग शहरी एरिया से बिलोंग करते हो तो अर्बन के ऑप्शन पे चूज कीजिए, अन्यथा रूरल के ऑप्शन पे चूज करना है। अब यहाँ से आप सब लोग अपने डिस्ट्रिक्ट को चूज करना और यहाँ से आप सब लोग अपना विलेज को चूज करना और सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। आप लोग के विलेज में जिन जिन व्यक्तियों का ayushman card बना हुआ है और जिन जिन व्यक्तियों का Ayushman card e K Y C complete हो चुका है और जिन जिन व्यक्तियों का ayushman card जनरेट हो चुका है उन सभी लोगों का डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे देख सकते हो कार्ड स्टेटस में अप्रूव दिख रहा है और ई के वाई सी भी वेरीफाइड दिख रहा है। अब कार्ड को डाउनलोड करना बहुत सिंपल है। अब यहाँ पे एक्शन के ऑप्शन पे आओगे, डाउनलोड कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, आप एक बार इस पे क्लिक करना। अब फिर से दोस्तों आधार कार्ड का ऑप्शन आएगा, वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना, टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना और अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना। उन लोगों के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी को सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को फिर से यहाँ पे डालना है और ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप लोग के फैमिली में जितने भी व्यक्ति हैं सभी व्यक्तियों की लिस्ट ओपन हो जाएगी। जिन जिन लोगों का कार्ड अप्रूवल हो चुका है उन लोगों का दोस्तों आप क्लिक कर देना, जिसका भी कार्ड डाउनलोड करना चाहते हो। यहाँ पे आप सभी लोग देखोगे कि आप लोग का जो कार्ड है वो आ जाएगा। अब यहाँ पे ऑप्शन मिलता है डाउनलोड का, तो डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करके
आप अपना कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों इसी पोर्टल पे आओगे तो न्यू ऑप्शन ऐड किया गया है ऐड फैमिली मेंबर। अगर आप सभी लोग को किसी भी Ayushman card में नाम को ऐड करवाना है तो यहाँ पे आप सभी लोग ऐड बहुत ही सिंपल तरीके से कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों जिस भी व्यक्ति का आप सभी लोग ऐड करवाना चाहते हो उनका दोस्तों आधार कार्ड होना चाहिए और उनके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, जिसके लिए दोस्तों आप सभी लोग यहाँ पे आधार ओटीपी के ऑप्शन पे चूज करोगे। जैसा कि मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों उस व्यक्ति का आधार कार्ड नंबर डाल देना है और यहाँ पे वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करके उनके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसमें ओटीपी आएगा और ओटीपी को वेरीफाई करके आप बहुत ही आसानी से ऐड फैमिली मेंबर कर सकते हो। तो जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा, कुछ इस प्रकार से आप सभी लोग एक नया Operoter id क्रिएट कर सकते हो और कई सारे लोगों का नया Ayushman card बना सकते हो। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, अपने सारे दोस्तों को शेयर कर देना। मैं मिलता हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।